जहां बीते दिनों जस्टिस संजीव खन्ना और दीपांकर दत्ता ने ईवीएम पर अपना फैसला रिजर्व करने के बावजूद भी इस मैटर को वापस से लिस्ट किया था, तो लोग चौंक गए थे कि आखिर मसला क्या है। बाद में समझा कि Supreme Court बेंच को ईसीआई द्वारा दिए गए कुछ जवाब में और क्लैरिटी चाहिए थी, जिसकी वजह से उन्होंने केस को लिस्ट किया। ईसीआई से जवाब मिलने के बाद Supreme Court बेंच ने इस मामले को फिर से क्लोज कर दिया। और जब ये बात सामने आई कि 26 अप्रैल यानी कि आज वर्डिक्ट आने वाला है, तो लोगों में खलबली मच गई, इसलिए भी क्योंकि आज से इलेक्शंस अपने सेकेंड फेज में एंटर कर चुके हैं। आप सुनकर चौंक भी जाएंगे कि अपना वर्डिक्ट सुनाने के साथ साथ Supreme Court बेंच ने ईसीआई को कुछ डायरेक्शंस भी दिए हैं जो इस केस के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, आपने सही सुना। हालांकि इन सब के साथ भी आपको बता दें कि हियरिंग के समय जस्टिस संजीव खन्ना ने पिटिशनर्स और इलेक्शन कमीशन ऑफ India दोनों के काफी पॉइंट से डिसअग्री किया था, जिसमें से उनकी काफी heated arguments senior advocate Prashant Bhushan, जो कि इस केस के लीड पिटिशनर है, के साथ देखने को मिली थी। जब senior advocate Bhushan Supreme Court bench के पीछे ही पड़ गए कि ईवीएम वन टाइम प्रोग्रामेबल नहीं है और इसमें छेड़खानी करने की पूरी संभावना है। लेकिन जस्टिस संजीव खन्ना काफी गुस्सा हो गए और सीनियर एडवोकेट भूषण को फटकारते हुए कह दिया, if you are predisposed about a thought process then we can not help you, we are not here to change your thought process. Justice Dipankar Datta भी शांत नहीं बैठे और डांटते हुए कह दिया, we cannot control the election mister Bhushan, we cannot control another constitutional authority. 26 अप्रैल को 10:30 बजे Supreme Court की बेंच इस मामले में अपना फैसला सुनाने के लिए बैठी और सारी लोगों की नजर इस फैसले पर आ टिकी। और जब बेंच ने बताया कि देयर आर टू जजमेंट्स, तो एक्साइटमेंट और बढ़ गया। हालांकि पिटिशनर्स को डिसअपॉइंट और एक बड़ा झटका देते हुए जस्टिस संजीव खन्ना ने स्टेट किया, the prayers for reverting to ballot paper voting, complete EVM VVPAT verification, giving VVPAT slips to voters to put them in the ballot box have been rejected. We have rejected all of them. After referring to the protocol in place, technical aspects and data which is on record. ये सुनकर जहां पिटिशनर्स काफी डिसअपॉइंट हुए, वहीं Supreme Court बेंच ने एक इंटरेस्टिंग टर्न ऑफ इवेंट में इलेक्शन कमीशन ऑफ India को कुछ डायरेक्शंस दिए हैं जो मेक श्योर करेंगे कि इलेक्शंस में छेड़खानी की संभावनाएं और कम हो जाए और अगर किसी को इलेक्शंस के किसी भी एस्पेक्ट से दिक्कत हो तो वो सेफली इसके खिलाफ एक्शन ले सकता है। पहला डायरेक्शन देते हुए जस्टिस संजीव खन्ना ने डिक्टेट करते हुए कहा कि अब से ईवीएम के माइक्रो कंट्रोलर की जांच उसके मैन्युफैक्चरर द्वारा हो सकती है। रिजल्ट के बाद अगर कैंडिडेट्स जो सेकंड या थर्ड आए हैं उन्हें शक है कि ईवीएम में छेड़खानी हुई है। जी हाँ, आपने सही सुना। The bench stated the burnt memory semi controller in 5% of the EVMs, that is the control unit, ballot unit and the VVPAT per assembly segment of the parliamentary constituency shall be checked and verified by a team of engineers from the manufacturers of the EVM post the announcement of results on a written request made by candidates who are at places second and third behind the highest polled candidate. इस ऑर्डर में ये भी स्टेट किया गया है कि ऐसी रिक्वेस्ट रिजल्ट के एक हफ्ते के अंडर करनी होगी और इस वेरिफिकेशन के लिए पहले कैंडिडेट को पैसे ईसीआई को देने होंगे। हालांकि ये अमाउंट रिफंड हो जाएगी।
अगर ईवीएम में कोई गड़बड़ पाई जाती है। अब आते हैं Supreme COURT के दूसरे डायरेक्शन पर, जो भी काफी इंपॉर्टेंट है और मेक श्योर करेगा कि इलेक्शंस में डिस्क्रिपेंसी के चांसेस कम हो। यहाँ पर Supreme COURT ने सिंबल लोडिंग यूनिट पर फोकस किया है और कहा है कि इसके यूज के बाद इसे भी सील करके स्टोर किया जाएगा ईवीएम के साथ में कम से कम 45 डेज के लिए, और इसके साथ वैसे ही डील किया जाएगा जैसा कि ईवीएम के साथ डील किया जाता है। आसान शब्दों में Supreme Court directs Election Commission of India to seal symbol loading units for 45 days after symbols loaded to EVMs. हालांकि मामला यहाँ खत्म नहीं हुआ, क्योंकि जस्टिस संजीव खन्ना ने ईसीआई को एक सजेशन दिया है और उनसे कहा है कि वे इस मामले पर विचार करें। The ECI was asked to examine the suggestion for an electronic machine for vote counting the paper slips and whether along with the symbol there can be a bar code for each party. अगर ईसीआई इस सजेशन को कंसिडर करती है तो अंदाजा लगाना आसान है कि इलेक्शंस में क्रॉस वेरिफिकेशन के चांसेस और बढ़ जाएंगे, जिससे एरर्स कम होंगे। इस मामले में अपनी बात रखते हुए जस्टिस दीपांकर दत्ता ने कहा कि लोगों का ऐसा ब्लाइंड मिसट्रस्ट उनके लिए ही काफी मुश्किलें पैदा कर देता है जब वे बिना वजह किसी ऑर्गेनाइजेशन को शक की निगाहों से देखने लगते हैं। And stated, blind mistrust can breed unnecessary suspicion. Instead, a critical yet constructive approach guided by evidence and reason should be followed to ensure the system's credibility and effectiveness. अब चलिए एक बार इस ऑर्डर को डिटेल में देख लेते हैं। माइक्रो कंट्रोलर के रिस्पेक्ट में Supreme COURT बेंच ने स्टेट करते हुए कहा, such candidates or their representatives shall identify the EVMs by the polling station or the serial number. All candidates and their representatives shall have the option to remain present at the time of verification. Such a request should be made within 7 days of the declaration of the results. यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो एक ग्रुप ऑफ इंजीनियर्स के साथ जाकर इन माइक्रो कंट्रोलर्स की वैलिडिटी को चेक करेगा। Supreme COURT बेंच ने ऑर्डर में फर्दर स्टेट किया है, the district election officer in consultation with the team of engineers shall certify the authenticity and intactness of the burnt memory microcontroller. After the verification process is conducted, the actual cost or the expenses for the said verification will be notified by the ECI and the candidate making the said request will make payment of the said expenses. Expenses will be refunded in case the EVMs are found to be tampered. अब बात करते हैं सिंबल लोडिंग यूनिट की, तो Supreme COURT ने अपने हियरिंग में शायद पाया कि ईवीएम के साथ साथ सिंबल लोडिंग यूनिट भी काफी इंपॉर्टेंट है, तभी उन्होंने एसएलयू को भी ईवीएम की तरह ही सेफ रखने के डायरेक्शंस दिए हैं। अपने वर्डिक्ट में Supreme Court has stated that on completion of the symbol loading process in the VVPAT undertaken on or after 1st May 2024, the symbol loading unit should be sealed and secured in containers. The candidates or their representatives shall sign the seal. The sealed containers containing the SLUs shall be kept in the strong rooms along with the EVMs at least for a period of 45 days. Post the declaration of results, they should be opened and examined and dealt with as in the case of EVMs. आपको याद दिला दें कि Supreme COURT बेंच ने फैसला रिजर्व करने के बाद भी कुछ सवाल ईसीआई के सामने पेश किए थे, जिसमें कि सिंबल लोडिंग यूनिट से भी जुड़ा एक सवाल था।
Supreme court का सवाल ये था कि how many symbol loading units are available with ECI, जिसका जवाब देते हुए ईसीआई ने कहा था regarding the number of symbol loading units, ECIL has 1400 SLUs and BHEL has 3400 SLUs. आपको बता दें कि Supreme COURT ने एक Legal एंगल का क्वेश्चन भी इलेक्शन कमीशन ऑफ India से पूछा था, जिसमें 45 डेज की इंपॉर्टेंस पर काफी जोर दिया गया था और वो है limitation period for storing the EVMs is for 30 days, but section 81 of the Representation of People Act says the limitation period is 45 days. We want a clarification. Supreme Court ने इस केस में भी सजेशन दिया था कि accordingly storage should be increased, if it's 45 it can be 60, जिसका जवाब देते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ India ने कहा था all the machines are stored for 45 days. On the 46th day CEO writes to registrars of concerned high courts if any election petition is filed the machines remain stored. याद दिला दे कि पिछले हियरिंग में इलेक्शन कमीशन ऑफ India की ओर से मौजूद होकर सीनियर एडवोकेट मनिंदर सिंह ने कहा था कि all the 3 units, control unit, ballot unit, voter verifiable, paper audit trail have their own microcontrollers. The one time program is burnt into them. लेकिन इसी पॉइंट से सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण अग्री करते हुए नहीं दिखे थे और बार-बार Supreme COURT बेंच को यही समझाने की कोशिश कर रहे थे कि ऐसा नहीं है and stated this microcontroller has a flash memory also, so to say that his microcontroller is not reprogrammable is not correct. This is what computer experts also say. हालांकि Supreme COURT उनसे अग्री करते हुए नजर नहीं आई और ये उनके अब फैसले से भी साफ है, लेकिन उम्मीद है कि Supreme COURT के इस डायरेक्शन से शायद आने वाले दिनों में इलेक्शन प्रोसेस में चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Until then keep following Law Chakra.